अब दोस्तों देखिए यहाँ पर 4Wand का resistance है अब इस पर ये color की पट्टी बनी हुई है इसका code होता है इसका code याद रखना पड़ता है अगर इसके code के बारे में आप लोग नहीं जानते हैं तो SMD resistance भी आप लोग नहीं पढ़ पाएंगे तो इसके code को याद रखना पड़ता और उसके बाद आप लोग बहुत ही अच्छे से resistance को परपाएंगे अब समझते हैं किसको कैसे देखा जाता है नॉर्मल रेजिस्टेंस में बहुत लोग कन्फ्यूज होते हैं किसका first color किदर से होता है पहला color कौन सा होता है तो इसका पहला color कैसे हम पकड़ते हैं उसका कई इधर कर दें तो कैसे पढ़ेंगे कन्फ्यूज हो जाएंगे कि अब first color कौन सा है तो दूसरा तरीका क्या होता है सिल्वर जो पट्टी है यह यह first में कभी नहीं होता है कभी यह तीसरे नंबर पे यह चोथे नंबर पे होता है इतना समझ गय तो आप लोग को पता चल गया कि यह चोथे नंबर पे है तो हमारा पहला नंबर इधर से है या तो यह तीसरे नंबर पे रहेगा फिर भी हमारा पहला color इधर से हुआ क्योंकि silver color जो है वो first में कभी नहीं आता है आप लोग समझ गय होंगे कि first color कैसे हम पहचानेंगे अब यहाँ पे देखिए इसका calculation कैस होता है अब देखिए यहाँ पे resistance का value 1000 ohms से नीचे रहेगा तो उसका calculation नहीं करते हैं वो ohms में आता है लेकिन 1000 ohms से उपर का value हो जाता है उसको k या m में बदलते हैं k मतलब kilo ohms m मतलब mega ohms तो इसको बदलने के लिए दो formula है पहला formula है k में बदलने के लिए यानि कि kilo ohms में बदलने के लिए resistance का जो भी value आएगा ohms में उसको 1000 से divide करेंगे तो उसका जो value आएगा वो k में हो जाएगा उसके बाद दूसरा तरीका है कि resistance को m में बदलने के लिए यानि कि mega ohms में बदलने के लिए resistance की value को 10 lakh से divide करना होगा अब 10 lakh से divide करेंगे तो जो value आ तो इस तरीके से इसका दो फर्मूला है तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा यह फेस्ट कलर वर्ट है तो पोडवन होता है यह का डिरेक्ट हम लिख लेंगे उसके बाद दूसरा कलर जो होता है उसका भी डिर्लेक्ट code लिखा जाता है तो दूसरा color black है तो black का code 0 होता है तो यहाँ पे 0 लिख लेंगे उसके बाद यह तीसरा color red है तो तीसरा color भी हो इसका code नहीं लिखा जाएगा इसका जितना code होता है उतने ही 0 लिखा जाएगा जैसे कि यह red का code 2 होता है तो यहाँ तीसरे नमबर पे rate है तो यहाँ पे 2 नहीं लिखेंगे 2 0 लिखेंगे इस तरीके से ठीक है तो अब यहाँ पे हम 2 0 लिख लेंगे यह हो गया तो अब कितना हो गया, यहाँ पे हम देखेंगे, तो अब यहाँ पे brown का code 1, black का code 0 होता है, 0, उसके बाद red का code 2 होता है, तो यहाँ पे 2, 0, तो इस resistance को हम ohms में बोलेंगे, तो यह हो गया 1000 ohms का resistance, अब इस resistance को हमें k में बदलना पड़ता है, क्योंकि 1000 ohms या 1000 ohms से जादा का resistance होता है, तो उसको k में बदला जाता है, तो अब इसको हम K में बदलेंगे K में बदलने के लिए कि इसको 1000 से डिवाइड करना पड़ता है 1000 से डिवाइड करेंगे तो वो K में बदल जाता है 1000 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर 1 1000 Ohms को K में बदल दिये तो यह 1K Ohms होगा मस्ते हैं कि M में यानि कि Mega Omm में कैसे बदला जाता है resistance को तो चलिए इसको जानते हैं तो देखिए इसके लिए पहले हमें resistance का value निकालना पड़ेगा तो इसके code के अधार पर value निकलता है तो अब यहाँ पर brown first number पर है तो इसका code 1 होता है 1 लिख लेंगे उसके बाद black second number पर है तो यहाँ पर second पर रहेगा तो 0 होता है उसका code third पर अगर black होता है तो उसका code कुछ नहीं होता है उसको कुछ नहीं मानेंगे तो यह second पर है तो 0 लिख लेंगे उसके बाद third पर green है तो green का code 5 होता है लेकिन यहाँ पे हर नमबर पे जो भी code होगा उतना ही 0 लिखा जाएगा यानि कि यहाँ 5 0 लिखेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5 तो यह हो गया इसका value तो इस resistance को हम ohms में बोलेंगे तो 10,00,00 ohms का resistance है यह तो इसको हम अब m में बदलेंगे यानि कि मेगाओं में बदलेंगे तो कैसे बदलेंगे वो समझिए अब यह हो गया 10,00,00 इसको divide करेंगे 10,00,00 से तो बिल्कुल simple तरीका है divide करने का जैसे कि यहाँ पे देखिए इसको 0 से 0 कट कर देंगे जैसे कि आप लोग school में भी पढ़े होंगे तो उसी तरीके से इसको cut करना है सिद्धा सिद्धा cut करना है तिहाँ पे देखिए 3,0 से 3,0 कट गया यह 3,0 से 3,0 कट गया पूरा कट गया 1 आया तो यह हो गया 1 M यानि कि 1 MHz का resistance हो गया इसका value 1 M यानि 1 MHz का resistance है तो इसी तरीके से आप लोग को K में यानि कि kilo ohms में value को बदलना है तो उसको 1000 से divide करेंगे और value को M में जानि कि mega ohms में value बदलना हो तो उसको 10,00 से divide करेंगे